Good evening आप सभी लोगों को। आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और आप सभी लोगों को इस वीडियो में हम आप सभी लोगों के लिए ctet के सिलेबस और ctet से जुड़े हुए विभिन्न तरह के सवालों को लेकर आए हैं जो कि आपके मन में क्रिएट हुए हैं और आपने हमसे पूछा है। और हमारा कर्तव्य है कि हमारे बच्चों के मन में जो भी सवाल आएंगे, जो भी डाउट आएंगे, उसका क्लियर करना मेरा कर्तव्य है और हम हमेशा करते रहेंगे। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से अभी आप सभी लोगों के मन में एक सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है, जो नए बच्चे एडमिशन इस वर्ष लिए हैं डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2024 के माध्यम से, उनका सेशन 24 से 26 है और आप लोगों के मन में यह सवाल उठ रहा है कि क्या हम लोग जनवरी 2025 का जो आपका ctet exam होने वाला है, क्या वो हम दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं? तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बेसिकली ये वीडियो जो है आपके डीएलएड 2024 से 26 सेशन के बच्चों के लिए है। उनका एडमिशन प्रक्रिया चल रहा है, थर्ड लिस्ट आने बाकी है, दो लिस्ट का एडमिशन हो गया है और वैसे में उन बच्चों का यह सवाल आना शुरू हो गया है कि क्या दिसंबर जनवरी 2025 का जो ctet है वो हम फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं, क्या वो ctet का वैलिड रहेगा कि नहीं रहेगा, ctet की सिलेबस क्या होती है, तैयारी कैसे करेंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं और बहुत जल्द क्लास भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं ctet january 2025 दे सकते हैं या नहीं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम, अब हम एंट्रेंस एग्जाम नहीं बोलेंगे, डीएलएड फर्स्ट ईयर सेशन आपके जो है 24 से 26 वाले बच्चे, आप सभी लोग दिसंबर या जनवरी में जो ctet होने वाले हैं उन ctet में पूरी तरीके से वैलिड है और पूरे तरीके से आप लोग फॉर्म भर सकते हैं और एग्जाम भी दे सकते हैं। और अगर आप पास कर जाते हैं तो वो आपका डिग्री जो है पूरे लाइफ टाइम जो है वैलिड रहेगा। तो स्पष्ट लाइन में यह समझ लीजिए कि जो बच्चे इस बार एडमिशन लिए हैं 24 से 26 सेशन में, जिनका फर्स्ट ईयर है और अभी एडमिशन होने वाले हैं, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, आप सभी लोग आने वाले अगले ctet जो कि जनवरी और जनवरी और दिसंबर के बीच में आपको होता है 2024 और 25 के बीच, तो उस वाले ctet में आप सभी लोग जो है पूरे तरीके से वैलिड है, मान्य है। आप लोग जो है फॉर्म भर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं और पास करने पर वो डिग्री आपका लाइफ टाइम वैलिड रहेगा और उस डिग्री के माध्यम से टीचर भी बन सकते हैं। यह जो है एक साल पहले ही नोटिस निकल गया था कि डीएलएड में आपका एडमिशन का एक दिन भी अगर हो जाता है तो आप सभी लोग आने वाले ctet के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। पहले क्या था कि सेकेंड ईयर में होने पर एलिजिबल था, लेकिन इसको चेंज कर दिया गया है और अब आप लोग जो है पूरी तरीके से एलिजिबल है। आज आप एडमिशन लीजिए और अगर परसों ctet का फॉर्म आता है, कल ctet का फॉर्म आता है, तो आप जो है एडमिशन हो गया है तो आप वैलिड है, समझ गए।
तो आप एक लाइन में समझ लीजिए ये सवाल का जवाब कि डीएलएड सेशन 24 से 26 जो बच्चे इस बार फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं, आप लोग जो है जनवरी 2025 का सीटेट जो है दे सकते हैं और वो पूरी तरीके से वैलिड रहेगा। अब हम इसके ऊपर बात करते हैं, अब हम आपके सवालों को लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये आपका सीटेट, जो आपका ये फॉर्म जो है कब आएगा, सबसे पहले हम बात कर ले फॉर्म आपका जब कब आएगा। देखिएगा तो मैं आपको बता दूं कि ये जो फॉर्म है ना आपका जो है नवंबर और दिसंबर के बीच आपको देखने को मिलेगा। आपको सॉरी यहाँ पर 24 होगा नवंबर और यहाँ पर जो है समझ गए ना, ये आपका जो सॉरी यहाँ पर आपका मई भी जो है ना ये नवंबर नहीं होगा, मैं आपको एक्सपर्ट डेट बता दूं तो यहाँ पर आपका जो है अक्टूबर और आपके जो है नवंबर 2024 के बीच जो है फॉर्म डेट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप पूछिएगा कि इसका एग्जाम कब होता है तो मैं आपको बता दूं कि एग्जाम डेट भी आप देख लीजिए, प्रत्येक वर्ष जो है आपका दिसंबर के लास्ट वीक से लेकर आपके जनवरी, आपके जो है जनवरी जो है 2025 तक इसका एग्जाम होता है। पहले मेनी शिफ्ट में होता था लेकिन अब जो है ऑफलाइन होता है तो एक ही दिन होता है। तो इसका एग्जाम जो है आपका बेसिकली आपका जनवरी में ही होगा, याद रखिएगा, समझ गए ना जी हाँ। अब हम बात कर ले कि आपका जो ctet का एग्जाम होता है ना, ये इसका मोड क्या होता है। एग्जाम अगर मोड की बात कर लेंगे तो एग्जाम मोड इसका जो होता है आपका ऑफलाइन होता है। क्या होता है? ऑफलाइन होता है, समझ गए ना। पेन पे मतलब कि ऑफलाइन होता है, कंप्यूटराइज नहीं होता है, ऑफलाइन होता है, समझ गए ना। अब यहाँ पर देखिएगा इस एग्जाम में निगेटिव मार्किंग होता है क्या, तो मैं आपको बता दूं कि नो निगेटिव मार्किंग। क्या होता है? नो निगेटिव मार्किंग। इसमें कोई भी जो है निगेटिव मार्क मार्क्स जो होता है आपका नहीं होता है। क्लियर है जी हाँ। इसमें पूछेगा तो इसमें जो है आपके टोटल क्वेश्चन कितने होते हैं, तो टोटल क्वेश्चन जो होते हैं वो कितने होते हैं वो मैं आपको बता दूं तो टोटल क्वेश्चन इसमें आपके डेढ़ सौ होते हैं। और अगर मार्क्स की पूछेगा तो आपका प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होता है और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए भी जो है डेढ़ सौ आपका मार्क्स की बात होता है, समझ गए ना जी हाँ। अब ये पूछेगा कि ctet में कितने पेपर होते हैं, ये आपके पूरे सवाल में एक एक करके बता रहा हूं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। आप पूछेगा कि ctet में कितने पेपर होते हैं, तो ctet में जो है आपका जो है दो पेपर होता है। कितने पेपर होते हैं? दो पेपर होते हैं। इसको भी क्लियर कर दूं ताकि आपके मन में जो सवाल है वो खत्म हो जाए। यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हम बात कर ले तो दो ये पेपर जो होता है ना, ये पेपर टू होता है, ये आपका जो है पेपर टू होता है और ये आपका पेपर वन होता है। अब आप लोग पूछिएगा कि पेपर वन और पेपर टू कौन दे सकता है, इसके ऊपर भी बात कर ले तो देखिए पेपर वन कौन दे सकता है, जो बच्चा ट्वेल्व किया हो, ट्वेल्व किया हो, मैं यहाँ लिख देता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं हो, ट्वेल्व किया हो और प्लस में यहाँ पर प्लस में जो है डीएलएड किया हो, डीएलएड किया हो तो वह बच्चा जो है पेपर वन दे सकता है, पेपर वन दे सकता है। कौन बच्चा दे सकता है? जो ट्वेल्व करके डीएलएड किया हो, केवल ट्वेल्व और डीएलएड, तो वह बच्चा पेपर वन। और पेपर वन देने का फायदा क्या है कि आप जो है एक से लेकर पांचवी तक के जो है टीचर बनेंगे, एक से लेकर जो है पांचवी तक के जो है टीचर बनेंगे। अब अगला आता है पेपर टू। पेपर टू कौन दे सकता है, तो अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, पेपर टू वैसे बच्चा दे सकता है जो ग्रेजुएशन किया हो, यहाँ पर मैं लिख देता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं हो, ग्रेजुएशन प्लस जो है डीएलएड किया हो, समझ ना, तो ये दोनों पेपर दे सकता है। जो बच्चा ग्रेजुएशन करके डीएलएड कर रहा है ना, इस बार भी आप लोग एडमिशन लिए होंगे, कितना ऐसा बच्चा होगा जो ट्वेल्थ करके डीएलएड कर रहा होगा और कितना ऐसा लड़का या लड़की होगी जो ग्रेजुएशन करके डीएलएड कर रहा है। तो आप लोग जो है दोनों पेपर दे सकते हैं। ग्रेजुएशन वाला बच्चा जो है ना पेपर वन और पेपर टू दोनों दे सकता है, लेकिन ट्वेल्व करके डीएलएड कर रहे हैं तो केवल पेपर वन दीजिएगा। और पेपर टू देने का फायदा क्या है वो मैं आपको बता दूं कि इसमें आप जो है वन टू फाइव के साथ साथ यहाँ पर सिक्स टू एट तक के टीचर भी बन सकते हैं, समझ गए ना। और ये पेपर टू जो है वो वैसे बच्चे भी दे सकते हैं जो आपके बीएड किए हो, बीएड किए हो वो भी बच्चे जो है दे सकते हैं। तो ये आपका दो पेपर होता है। और अभी हमने आपको एक एक सवालों के ऊपर जवाब दिया है और यहाँ पर बताया भी है कि जो बच्चे आपका फर्स्ट ईयर वाले हैं, जिनका सेशन जो है 2024 से 26 वाले हैं, तो आप सभी लोग जो है, जो आपका जनवरी 2025 में जो ctet आने वाली है, आप लोग जो है दे सकते हैं, दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दे सकते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूं। अगर आप पूछते हैं कि ctet का वैलिड डिग्री कितना होता है, तो ctet का जो सर्टिफिकेट होता है ना, सर्टिफिकेट की अगर हम बात कर लें तो इसका वैलिड कितना होता है। अगर ये वैलिड की बात करिएगा तो ये आपका जो है वैलिड लाइफ टाइम होता है, लाइफ टाइम होता है, यानी कि जब तक आप जीवित है ना, आपका जब तक एज रहेगा जब तक आपका ये रहेगा लाइफ टाइम है। एक बार ctet पास कर लीजिए, बात खत्म, समझ गए। अब हम यहाँ पर जो है ctet के कटअप के ऊपर बात कर ले, यानी कि ctet का पासिंग मार्क्स क्या होता है इसके ऊपर बात कर ले। ctet जो है हम यहाँ पर जो है पासिंग मार्क्स की बात कर लेंगे, पासिंग मार्क्स की बात कर लेंगे। हम यहाँ पर जो है बिहार और अदर स्टेट की भी बात करेंगे। सबसे पहले हम जो है बिहार की बात करेंगे कि आपको बिहार में पास करने के लिए, टीचर बनने के लिए ctet में कितना नंबर चाहिए। हम यहाँ पर एक लड़का के लिए बात करेंगे, हम यहाँ पर लड़का के लिए बात करेंगे और हम यहाँ जो है लड़की के लिए बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लड़का है, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आप जो है जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका नब्बे चाहिए। अगर आप ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे भी हैं तो भी आपको नब्बे चाहिए, समझ गए ना। लेकिन ये ई डब्ल्यू एस नहीं होता है, ये जनरल कैटेगरी में ही काउंट होता है। बट याद रखिएगा, दूसरा हम बात कर ले आपके ओबीसी वाले बच्चों के लिए, तो ओबीसी अगर लड़का है तो आपको बिरासी चाहिए। वहीं पर हम तीसरा बात कर ले आपके एससी, आपके एसटी या आपके दिव्यांग, समझ गए ना, दिव्यांग, तो इनको केवल जो है आपको पचहत्तर नंबर चाहिए। बिहार में, हम बिहार की बात करें, अदर स्टेट की नहीं बात करें, अदर स्टेट के बारे में बताएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। वहीं पर हम लड़की के लिए बात कर ले तो अगर आप जो है आप जनरल से हैं या आप जो है ओबीसी से हैं तो आपका जो है, या ई डब्ल्यू एस से भी होंगे तो ओबीसी में आपके जनरल में आता है, तो आपको कितना चाहिए, आपको बिरासी चाहिए। आपको कितना चाहिए, बिरासी। वहीं पर आप जो है आप एससी, एससी हो गए या एसटी हो गए, समझ गए ना, आप वहीं पर जो है लड़की में एससी कैटेगरी है या आप जो है एसटी है या आप जो है फिजिकल डिसेबल है, तो आप सभी लोगों को केवल जो है पचहत्तर चाहिए। कितना चाहिए, पचहत्तर मार्क्स चाहिए। तो ये जो है आपका क्या है कि ctet को पास करने का ये आपका क्या है, पासिंग मार्क्स इतना आ गया तो आप ctet क्वालिफाई है, टीचर बनने के योग्य है, समझ गए। अब हम बात कर ले अदर स्टेट की, तो यहाँ पर याद रखिएगा आपको अदर स्टेट में टीचर बनने के लिए, अदर स्टेट में टीचर बनने के लिए आपको जो है ctet में कितने मार्क्स चाहिए तो वो मैं आपको बता दूं, लड़का हो या लड़की, लड़का हो या आप जो है लड़की हो, किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, आपको जो है नब्बे चाहिए, नब्बे नंबर आपको चाहिए। क्लियर है, नब्बे नंबर आपको चाहिए। अब यहाँ पर हम सिलेबस की बात कर ले तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पर पेपर वन की बात कर रहे हैं, पेपर वन सिलेबस की बात कर रहे हैं। पेपर वन जो कि आपका डीएलएड कर रहे हैं बच्चे के लिए होगा, ट्वेल्व प्लस डीएलएड वाले बच्चों के लिए होगा। ये मतलब मान लें कि पेपर वन कौन दे सकता है, जो बच्चा ट्वेल्व किया हो और प्लस में जो है डीएलएड किया हो, वो बच्चे दे सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपका जो है पांच सब्जेक्ट होता है, एक सब्जेक्ट, दो, तीन, चार और पांच। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका पहला होता है सीडीपी, समझ गए ना, दूसरा होता है आपका ईवीएस, और तीसरा आपका जो होता है language one, language one paper, language one paper जिसमें आपका हिंदी, हिंदी और आपका जो है हिंदी और इंग्लिश होता है, हिंदी और आपका जो है इंग्लिश होता है, समझ गए ना। आप लैंग्वेज हिंदी में लीजिए, इंग्लिश लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लैंग्वेज टू होता है, लैंग्वेज टू जिसमें आपका जो है इंग्लिश, संस्कृत, बांग्ला, उर्दू, बांग्ला, उर्दू बहुत सारे होते हैं, मराठी, आपको जो पसंद है वो लीजिए। आपको नंबर यहाँ पर ये मत पूछिएगा कि सर हम लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू में क्या लेंगे, तो मैं आपको बता दूं बिहार का अधिकांश बच्चा जो होता है ना हिंदी और इंग्लिश लेता है। तीस क्वेश्चन हिंदी से, तीस क्वेश्चन इंग्लिश से आता है। और कुछ बच्चे बिहार के ऐसे भी है जो उर्दू भी लेते हैं, संस्कृत भी लेते हैं। तो चार बिहार में जो है ना ज्यादातर बच्चे चार ही लैंग्वेज लेते हैं, मतलब लैंग्वेज तो बहुत सारा रहेगा, उसमें से बिहार के बच्चे जो होते हैं, हम सभी लोग जानते हैं कि बिहार में ज्यादातर आपका हिंदी, इंग्लिश और आपका संस्कृत और उर्दू, ये चार विषय प्रचलित है। इसलिए जो है इसी में चार विषय में से आप कोई ले लीजिएगा, आपको जो अच्छा लगे वो लीजिएगा, इससे कोई मतलब नहीं टीचर बनने के लिए, यह केवल आपका पास करने के लिए होता है। आपको जो विषय मजबूत होगा वही विषय लीजिएगा, अब बाकी हम आपको बताएंगे, परेशान नहीं होना है। लास्ट आपका बचता है सीडीपी और ये आपका मैथ बचता है, ये आपका मैथ। अब यहाँ पूछिएगा कि कितना कितना आता है, तो देखिए सीडीपी से आपका तीस क्वेश्चन आता है, मैं ईवीएस से आपके तीस क्वेश्चन आते हैं, लैंग्वेज वन से भी तीस क्वेश्चन आते हैं, लैंग्वेज टू से भी जो है तीस क्वेश्चन आते हैं, और ये आपका मैथ से भी जो है तीस क्वेश्चन आते हैं। और ये किसके लिए है, तो ये पेपर वन है जो कि ट्वेल्व करके डीएलएड कर रहा है। अब हम यहाँ बात कर ले ग्रेजुएशन करके जो डीएलएड कर रहे हैं, जो ग्रेजुएशन करके डीएलएड कर रहे हैं, जिनको ग्रेजुएशन करके डीएलएड कर रहे हो या बीएड कर रहे हो, तो ये दोनों पेपर दे सकते हैं, पेपर वन और पेपर टू दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर पेपर टू के सिलेबस के ऊपर बात कर ले तो यहाँ भी जो है पांच सब्जेक्ट होता है। यहाँ भी जो है देखिएगा, तो यहाँ भी आपके जो है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, पांच नहीं चार ही शायद होता है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपका जो है पहला होता है सीडीपी, पहला आपका सीडीपी तीस क्वेश्चन, समझ ना। यहाँ पर आपका लैंग्वेज वन, यहाँ पर लैंग्वेज वन और यहाँ पर लैंग्वेज टू, इससे भी आपका तीस क्वेश्चन और इससे भी आपका तीस क्वेश्चन, तीस तिहाई की नब्बे। और लास्ट में आपका जो होता है, यहाँ पर आपके जो होते हैं ग्रेजुएशन, यानी कि मेथड पेपर जिसको बोलते हैं, ये आपका जो है ग्रेजुएशन वाला पेपर होते हैं, समझना। ग्रेजुएशन पेपर यानी कि ग्रेजुएशन आप जिस पेपर से किए हैं, जिस ऑनर से किए हैं, वो आपका रहता है। अब यहाँ पर मैं बता दूं, ये समझने का फेर है। अब ये ग्रेजुएशन पेपर कहने का मतलब है ना कि आपने जो है ग्रेजुएशन किस ऑनर्स पेपर से किया है। तो बिहार में अधिकांश बच्चे जो होते हैं आपके जो है साइंस से करते हैं, समझ गए ना, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, एक को बोलते हैं हम लोग आईएससी बोल, आईएससी नहीं बोलते, एक को हम लोग क्या बोलते हैं, मास्टर ऑफ आर्ट्स, एमए नहीं सॉरी, एक आपका जो होता है बीए होता है, बैचलर डिग्री, एक बीए होता है यानी कि आर्ट्स होता है, समझ ना, बैचलर ऑफ आर्ट्स और बैचलर ऑफ साइंस, बीएससी बोलते हैं। एक आपका बीएससी होता है और एक आपका होता है बीए होता है। तो बीए का मतलब क्या है गया, ये बीए का मतलब हो गया कि आपने आर्ट्स से किया है, जिसमें आपका जो है हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, सिविक्स कुछ भी हो सकता है, बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं। अब ये बीएससी आता है, बीएससी मतलब कि आपने साइंस से किया है, समझ रहे हैं, साइंस यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये आप ले सकते हैं। बायो में और भी आता है, बॉटनी फोटनी, ये भी सभी आ जाता है, ये हो गया। तो अब यहाँ पर जो प्रश्न पूछेगा वो मैं बता दूं, तो यहाँ पर जो होता है ना, साठ प्रश्न आपसे इससे पूछते हैं, साठ क्वेश्चन इससे पूछेंगे, समझ ना, साठ क्वेश्चन आपके जो है इससे पूछेंगे। अगर आप जो है बीए से किए होंगे, यानी कि आपने जो है ग्रेजुएशन अगर आर्ट्स से किया है, तो यहाँ पर आपको जो है सामाजिक अध्ययन से, समझ गए ना, सामाजिक, सामाजिक अध्ययन से जो है आपके साठ प्रश्न पूछेंगे। अगर आपने बीए, बीए से किया है ग्रेजुएशन, तो अगर आपने साइंस से किया है, अगर आपने जो है ग्रेजुएशन साइंस से किया है, तो ये आपका साठ प्रश्न जो होंगे ना, जिसमें आपका तीस प्रश्न जो होगा साइंस से होगा और तीस प्रश्न जो होगा आपका मैथ से होगा, मैथ से होगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना? मेरी बात समझ गए? नहीं समझे? एक बार और समझा देता हूं ताकि आप समझ लीजिएगा। देखिए जो आपका पेपर टू होता है, पेपर टू में जो होता है आपका सीडीपी से, सीडीपी से तीस, आपका लैंग्वेज वन से तीस, समझना, लैंग्वेज टू से आपका तीस, और यहाँ पर आपका एक पेपर होता है ग्रेजुएशन पेपर, ग्रेजुएशन पेपर जिसको हम लोग बोलते हैं, समझ ना। तो ये ग्रेजुएशन पेपर क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों का अलग अलग होता है, आर्ट्स वाले बच्चों के लिए होता है और यहाँ पर साइंस वाले बच्चों का होता है। ग्रेजुएशन जो बच्चे होते हैं आर्ट्स और साइंस से ही करते हैं, बीकॉम, बीके, बी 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 करते हैं, लेकिन वैसा नहीं है, आप देख लीजिएगा। अगर आप आर्ट्स से करते हैं तो यहाँ पर साठ प्रश्न जो होगा ना आपका सामाजिक अध्ययन से पूछेगा। किससे पूछेगा? सामाजिक जो है आपका अध्ययन से पूछेगा, साठ प्रश्न, समझ नहीं, यहाँ मैं लिख देता हूँ साठ प्रश्न। अगर आप जो है आर्ट्स साइंस से किए हैं तो यहाँ पर जो आपका साठ प्रश्न होगा ना, साठ प्रश्न पूछेगा साइंस से, जिसमें आपका जो है तीस प्रश्न क्या होगा, मैथ से होगा, तीस प्रश्न क्या होगा, गणित से होगा, यानी कि तीस प्रश्न आपके जो है मैथ से होंगे और ये तीस प्रश्न जो होंगे आपका क्या होगा कि साइंस से होगा, आपका क्या होगा, साइंस से होगा। क्लियर है, ये बातें समझ गए? तो ये पेपर वन पेपर टू का सिलेबस था। बाकी हम आपको एक्सप्लोर से बताएंगे अगले वीडियो में, जहां पर हम एक एक पेपर को बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो में बस बस यही बताना था कि आप लोग जो है ctet दे सकते हैं जनवरी वाले। बाकी हमने सिलेबस भी बता दिया, हमने जो भी आपके सवाल थे वो भी बता दिया, क्या है क्या नहीं है, सब कुछ पासिंग नंबर भी बता दिया। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज आप सभी लोगों से निवेदन है, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।